हेलो दोस्तों, Aanchal Terracegarden में आपका स्वागत है। आज है जनवरी की चार तारीख। आज की वीडियो में मैं आपसे पांच ऐसे परमानेंट flowering plant share करने वाली हूं जो विंटर के सीजन में फ्लावरिंग करते हैं और बहुत ही खूबसूरत होते हैं। इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें और पसंद आए तो like, share और subscribe ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं winter flowering plant के साथ। ये देखिए बहुत खूबसूरत साल्विया और यहाँ पर पिटूनिया भी। तो चलिए अपने टॉपिक पे आते हैं। ये हमारा पहला प्लांट है कैलेनकोई, जिसे कैलेंचो भी बोलते हैं। सकुलेंट फैमिली से है, परमानेंट प्लांट है जो विंटर के सीजन में बहुत ही ज़बरदस्त फ्लावरिंग करता है। इसमें हाइब्रिड और देसी दोनों तरह के प्लांट मिलते हैं। कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होता है। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं इनमें से बहुत सारे मैंने कटिंग से ही तैयार किए हुए हैं। बहुत सारे कलर्स में इसके फ्लावर वाले प्लांट नर्सरी में आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड है, येलो है, पिंक है, लाइट पिंक और डार्क पिंक भी है, मैजेंडा मैं अभी दिखाऊंगी। और ये सारे हाइब्रिड हैं। इसमें देसी वैरायटी भी है मेरे पास, उसको भी मैं शेयर करूंगी आपसे। और रेड कलर का देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। इसके फ्लावर डबल पेटल के होते हैं जो हाइब्रिड होते हैं उनके, और जो देसी होते हैं ये वाला देसी है, देख रहे हैं फ्रेंड्स। इसके फ्लावर सिंगल पेटल के होते हैं और रेड कलर के ही होते हैं। और हाइब्रिड में आपको कलर वैरायटी बहुत सारे मिलेंगे। ये देखिए येलो वाला कितना सुंदर लग रहा है। और ये देखिए इतने सारे कटिंग से तैयार हुए हैं। अभी भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। टीप वाली कटिंग चार पाँच इंच की लीजिए और मिट्टी में, वेल ड्रेन मिट्टी में लगा दीजिए तो आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। ये ऑरेंज कलर का है और देखिए फिर से येलो, और ये देखिए मैजेंडा कलर का कितना सुंदर लग रहा है। तो बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है, परमानेंट प्लांट होता है। गर्मी और बारिश में इसको थोड़ा सा केयर करना होता है बचाने के लिए। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा जिरेनियम है। ये भी परमानेंट प्लांट होता है जो विंटर में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। इसके फ्लावर देखिए कितना सुंदर होता है और इसके प्लांट से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है, इसके पत्तों से, स्टेम से। और इसके भी बहुत सारे कलर्स ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। कटिंग से ये भी तैयार हो जाता है। इसके सीड भी बनते हैं। ये देखिए यहाँ पर फ्लावर सूख जाते हैं तो छोटे-छोटे फलियां टाइप की लगती है इनमें। और ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से फलियां लगती है और उसी में सीड होते हैं। मैंने अभी तक तो कभी इनके सीड देखे नहीं हैं, कलेक्ट भी नहीं किया है। इजीली कटिंग से भी ये ग्रो हो जाता है और इसका बना बुनाया पौधा भी आपको नर्सरी में चालीस से पचास रुपये में मिल जाएगा। ये देखिए मैंने कटिंग लगाई है, अभी कुछ दिन हुए हैं। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। विंटर का बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है, परमानेंट। नेक्स्ट जो प्लांट है वो सेवंती है, गुलदाउदी, क्रिसेंथेमम भी बोलते हैं इसे। और इसकी खूबसूरती तो देखते ही बनती है। इसके बिना हमारा जो winter garden है वो अधूरा भी होता है। इसमें बहुत सारी कलर्स वैरायटी के फ्लावर आपको नर्सरी में मिल जाएँगे। इजीली कटिंग से ग्रो होता है। देख रहे हैं फ्रेंड्स ये कितना सुंदर, ये पम पम वैरायटी है। इसमें बहुत सारी वैरायटी भी आपको देखने को मिलेगी। छोटे फूल वाले, मीडियम फूल वाले, बड़े फूल वाले, बहुत सारे कलर्स में इसके प्लांट आपको मिल जाएँगे। ये एक परमानेंट प्लांट होता है। इसकी कटिंग को आपको जुलाई अगस्त के महीने में लगाना होता है और इसका प्लांट फरवरी मार्च तक फ्लावरिंग करता है। उसके बाद फिर इसमें फ्लावर्स आने बंद हो जाते हैं। फिर हमें इनको सेव करके रखना होता है और जैसे ही नेक्स्ट सीजन आता है बारिश का, मानसून में, फिर इसकी कटिंग हम लगा सकते हैं तीन चार इंच की। और देखिए ये एक और वैरायटी, ये एक और वैरायटी। तो इसके आप बहुत सारे गमले तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। और अभी भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं, लेकिन फ्लावर्स नहीं आएँगे, एक दो फ्लावर्स आएँगे बस। आपके लिए नेक्स्ट ईयर के लिए प्लांट तैयार हो जाएगा। तो आप इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं अभी। ये देखिए ये पिंक वाला बहुत सुंदर, बहुत खूबसूरत फूल होते हैं इसके और बहुत लंबे समय तक प्लांट पर बने रहते हैं। और नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा डहेलिया है, ये भी एक परमानेंट प्लांट होता है जो विंटर के सीजन में बहुत अच्छे से फूल देता है। इसमें भी बहुत सारी वैरायटी होती है, मिनी डहेलिया, टॉल डहेलिया। ये जो देख रहे हैं वो टॉल वैरायटी वाला डहेलिया का प्लांट है। इसमें बहुत बड़े बड़े साइज के फ्लावर आते हैं और कलर भी इसमें बहुत सारे आपको मिलेंगे। बहुत इजीली कटिंग से ग्रो होता है, इसके बल्ब होते हैं नीचे। तो जैसे ही फ्लावर्स कंप्लीट होते हैं, ये भी लगभग फरवरी मार्च तक फ्लावरिंग करता है। उसके बाद इसके बल्ब को आप सेव कर लें या फिर प्लांट को ऐसे ही रहने दें। जैसे ही मानसून का सीजन आता है फिर से उनमें नई नई ब्रांच निकलना शुरू हो जाती है। उसी समय आपको फिर इसकी कटिंग तैयार कर लेना है। जुलाई अगस्त में कटिंग लगाने से अच्छा है कि इसकी कटिंग आप सितंबर अक्टूबर के महीने में लगाएं, वो ज़्यादा अच्छा रहता है। उसके बाद फिर आपका प्लांट जनवरी फरवरी में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। नेक्स्ट जो प्लांट है वो पोइंसेटिया है। इसको तो फूल के लिए नहीं लगाया जाता, लेकिन इसके पत्तों की जो खूबसूरती होती है वो फूलों को भी कवर कर लेती है फ्रेंड्स। फूलों की कमी को भी वो पूरा कर देती है। आप देख सकते हैं इसका कलर पत्तों का, इसमें भी तीन चार कलर्स के आपको मिल जाएंगे कलर चेंज करने वाले पत्ते। और अभी देखिए तेज जब ठंड होती है उसी समय इसके पत्ते पत्तों का कलर चेंज हो जाता है। इसमें से रेड है मेरे पास, इसमें पिंक आता है, लाइट पिंक आता है, वाइट भी आता है और ये भी कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अभी भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं, ग्रो हो जाएगी। और ये मैंने दो तीन महीने पहले ही कटिंग लगाया था और सारे प्लांट मेरे कटिंग से ही तैयार हुए हैं। इनका जो मदर प्लांट है वो नीचे पोर्च में रखा हुआ है, तो उन्हीं से मैंने बहुत सारे कटिंग रेडी किए हैं। तो आप इस प्लांट को भी आप ज़रूर लगाएं, परमानेंट प्लांट के यदि आप शौकीन हैं तो।
बहुत सुंदर इसके फूल भी होते हैं, बहुत खूबसूरत। तो इस तरह से आज मैंने आपसे पांच ऐसे प्लांट शेयर किए हैं जो परमानेंट होते हैं और विंटर के सीज़न में बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग करते हैं। तो ज़रूर आप इन प्लांट्स को अपने गार्डन में ऐड करें और हमेशा ये प्लांट आपके साथ बने रहेंगे। और बहुत इजी टू मेंटेन प्लांट होते हैं, इजी टू ग्रो होते हैं, कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होने वाले होते हैं। तो आज की वीडियो में यही सारी चीज़ें शेयर करना था। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बहुत अच्छे से गार्डनिंग करिए, विंटर गार्डन का आनंद उठाइए।